Hello friends, welcome to study with crazy Guru. Friends, Bihar Amin clerk भर्ती 2023 जो कि टोटल पोस्ट 10,101 है। देखिए, इससे पहले ये पोस्ट आ चुका था और बहुत सारे स्टूडेंट ने अप्लाई भी किया था, लेकिन वो क्या था, संविदा बेस पर था और ये है परमानेंट जॉब। ओके, तो इसमें क्या है, उसमें एग्जाम नहीं, डायरेक्ट परसेंटेज बेस पे आपको सिलेक्शन कर लिया जाता और उसके बाद संविदा के लिए था। लेकिन ये जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है ये परमानेंट जॉब है। ओके, और यही निकलना चाहिए, संविदा अच्छा नहीं होता है। तो उसी का नोटिफिकेशन रिलीज हो गया है, तो उसी के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सूचना है वो हम लोग देखने वाले हैं। क्या है, जैसे देखिए टोटल पोस्ट तो कितना है 10,101, जो कि बहुत ही मतलब खतरनाक सीट है। इतना सीट मतलब लोग चाह नहीं रहे थे, उतना सीट दिया है बिहार सरकार ने। ओके, और ये ए, किस डिपार्टमेंट की ओर से निकला है, तो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार सरकार की ओर से निकाला गया है। जिसमें इस वीडियो में आज हम लोग आयु मतलब एज क्या है, क्या रिलैक्सेशन मिलेगा, ये सब देखेंगे। योग्यता, योग्यता क्या होनी चाहिए, सिलेबस, एग्जाम पैटर्न, सैलरी, और उसके बाद स्टेप बाय स्टेप फॉर्म कैसे अप्लाई करें, इसके रिगार्डिंग भी चर्चा करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे देखिए, ए, देखिए अमीन के लिए सबसे ज़्यादा पोस्ट है, जिसमें कि डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग मतलब डिमांड किया है। क्या है, स्पेशल सर्वे अमीन, जो कि 8244 केवल इसके लिए है, जिसमें डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ध्यान रख सकते हैं 8244 है। उसके बाद स्पेशल सर्वे क्लर्क, अब ये क्या है, इसमें bachelor degree any stream, any stream बोले तो इसमें इंजीनियरिंग वाले भी डाल सकते हैं और जो नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आते हैं वो भी डाल सकते हैं, जो बीएससी किए हैं, बीए किए हैं, मतलब बैचलर डिग्री कोई भी फील्ड से बीकॉम वगैरह कुछ भी किए हैं तो आप ये जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। ओके, उसके बाद देखिए स्पेशल सर, सर्वे कानूनगो, ये है 785, इसमें क्या है, डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, लेकिन 2 ईयर का एक्सपीरियंस और जो डिप्लोमा होना चाहिए इंडिया के कोई भी यूनिवर्सिटी से आप पास हो, हो, मतलब आप पा, पा, पास आउट होना चाहिए। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए अमीन है, तो अमीन में क्या है, ये डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, इसमें एक्सपीरियंस नहीं डिमांड किया है। लेकिन यहाँ पे स्पेशल सर्वे कानूनगो है, इसमें क्या है कि 2 ईयर का एक्सपीरियंस डिमांड किया है। उसके बाद देखिए special survey assistant settlement officer ASO जिसको हम लोग बोलते हैं, इसमें देखिए 355 सीट है, लेकिन ये बीई बीटेक डिग्री वाले डाल सकते हैं, ये इसमें डिप्लोमा वाले नहीं, और वो भी सिविल इंजीनियरिंग। सिविल इंजीनियरिंग से जो बीई, बीई बोले तो bachelor degree in engineering. Okay, बैचलर इन इंजीनियरिंग और बीटेक मतलब बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी, दोनों सेम ही होता है, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। ओके, तो अगर साथ ही में आपको टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, अगर टू ईयर का एक्सपीरियंस है तब अप्लाई कर सकते हैं। आप बोलिएगा सर एक बात बताइए, जिसका बीई बीटेक डिप्लोमा से रहेगा तो वो ये फॉर्म अप्लाई कर सकता है कि नहीं, ये अमीन वाला नहीं, सॉरी बीई बीटेक रहेगा वो सिविल इंजीनियरिंग में, तो वो ये डिप्लोमा वाले में अप्लाई कर सकता है कि नहीं, नहीं कर सकता है। इसमें केवल डिप्लोमा से जिनका सिविल इंजीनियरिंग है और इसमें वही कर सकते हैं। ओके, ध्यान रखिएगा। हाँ, बीई बीटेक है तो आप एक, एक ये पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और दूसरा ये स्पेशल सर्वे क्लर्क है, इसमें bachelor degree in any stream इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बैचलर डिग्री कोई भी स्ट्रीम को है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। तो ये चीज़ आपको मतलब क्लियर कर दूं कि इसमें केवल डिप्लोमा वाले इसमें और इसमें बी बी टेक वाले, ओके, और ना ही डिप्लोमा वाले ये जो बी बी टेक वाले में अप्लाई कर सकते हैं, टू ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। चलिए अब हम लोग देखिए, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से ये जॉब नोटिफिकेशन निकला है। पहले आया था लेकिन क्लोज कर दिया गया था, फॉर्म भी बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया था, लेकिन अब क्या है, ये परमानेंट जॉब है। देखिए सैलरी वगैरह कितना है, देखिए आपको इतने सारे डॉक्यूमेंट्स की जरूरत, प्रमाण पत्रों की सूची जिसमें देखिए इस पे एक स्पेशल वीडियो ले आएंगे, मतलब ए, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट ए, ए, किस तिथि में वैलिड रहेगा, मतलब इस पे एक स्पेशल वीडियो ले आएंगे। ओके, तो ध्यान रखिएगा। चलिए इस पे स्पेशल वीडियो आएगा, आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब आ गया दस हज़ार एक सौ एक पोस्ट है, जिसमें कि अलग अलग है। देखिए जैसे विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, जो कि तीन सौ पचपन सिविल इंजीनियरिंग बी बीटेक वालों के लिए, देखिए कैटेगरी वाइज दिया गया है। इसमें ये पदाधिकारी है, तो इसमें क्या है कि ऑफिसर है, तो ऑफिसर लेवल का जो पेमेंट है उनसठ हज़ार रुपया। ओके, मान, और देखिए मानदेय कितना है, बावन हज़ार दो सौ दो है। उसके बाद जो अंशदान है वो दो हज़ार सात, मतलब ये सब आपको चार्ज मिलेगा। ओके, मतलब एक्स्ट्रा अलाउंस, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए विशेष सर्वेक्षण कानून को, ये क्या है सात सौ पचासी, जो कि डिप्लोमा प्लस डिप्लोमा में और टू ईयर का एक्सपीरियंस जिसमें डिमांड किया था, इसमें सात सौ अट्ठासी पोस्ट है, जिसमें कि वेतन कितना है छत्तीस हज़ार है, प्लस एक्स्ट्रा अलाउंस भी आपको दिया जाएगा। देख लीजिए ऐसे ये पीडीएफ ऐसे हम अपना टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देंगे, तो नीचे उसका ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद देखिए ये अमीन वाला है, जिसमें केवल डिप्लोमा, डिप्लोमा डिमांड किया है, वो भी सिविल इंजीनियरिंग में। तो इस, इसका जो पेमेंट है इकतीस हज़ार है। ओके, इस, इसका क्यों ज़्यादा है, इसका टू ईयर का देखिए डिप्लोमा प्लस टू ईयर का एक्सपीरियंस है, इसमें केवल डिप्लोमा है इसलिए इसका थोड़ा कम है, ऊपर से एक्स्ट्रा अलाउंस भी आपको दिया जाएगा। ओके।
उसके बाद देखते हैं, हाँ, विशेष सर्वेक्षण लिपिक जो कि सात सौ चौरासी, सात सौ चवालीस है, जिसका पच्चीस हजार ही केवल पेमेंट है, एक्स्ट्रा एलोवेंस नहीं दिया जाएगा। ओके, और इसमें क्या है कि आ, आपको किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बैचलर डिग्री होना चाहिए। इसमें आपको ध्यान रखिए, इस, इसमें एक्स्ट्रा एलोवेंस कुछ भी नहीं दिया जाएगा, केवल एक्स्ट्रा एलोवेंस इस ती, इस तीनों में दिया जाएगा। यो कहे तो ये ऐसे देखिए, यहाँ पे जो दिया गया है इसमें, इसमें एक्स्ट्रा एलोवेंस दिया जाएगा, इसमें एक्स्ट्रा एलोवेंस दिया जाएगा, इसमें। और ये जो बैचलर डिग्री सात सौ चवालीस पोस्ट है, इसमें केवल पच्चीस हज़ार पर मंथ आपको सैलरी मिलेगा, पर मंथ मिलेगा, इसके अलावा कुछ भी आपको नहीं दिया जाएगा। ओके, उसके बाद सर आप एग्जाम पैटर्न भी बता दीजिए, एज भी बता दीजिए। बिल्कुल, देखिए शैक्षणिक योग्यता तो देख लिए, आयु सीमा, आयु सीमा क्या होना चाहिए? देखिए अनारक्षित, इसमें क्या है कि अनारक्षित वर्ग या जनरल के लिए सैंतीस वर्ष होना चाहिए। उसके बाद क्या, क्या है, उसके बाद देखिए पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग या अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिला का चालीस वर्ग, अनारक्षित वर्ग महिला के लिए चालीस वर्ग, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष एवं महिला के लिए बयालीस वर्ष और दिव्यांग अभ्यर्थी की आयु सीमा में दस वर्षों की छूट रहेगी। तो जो आपको सरकारी जॉब में मिलता है यहाँ भी दिया जाएगा। और सर ये बता दीजिए कि आयु सीमा काउंट कब तक हो, कब से कब तक होगा? तो देखिए विशेष सर्वेक्षक सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए 21 वर्ष 21, क्योंकि इसमें बैचलर बी बीटेक डिमांड किया है, बी बीटेक डिमांड किया है तो आपका 21 वर्ष जीरो एक जीरो एक दो हज़ार तेईस, एक जनवरी, एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप 21 वर्ष का मतलब आपका आयु होना चाहिए। अगर 21 वर्ष से कम है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, इसलिए ये काउंट एक, एक, एक एक दो हज़ार तेईस तक किया जाएगा। ओके, उसके बाद देखिए, उसके बाद क्या है, ये 18 वर्ष किस दोनों डिप्लोमा में है, फिर नीचे बैचलर डिग्री आ गया, यानी कि इसमें 21 वर्ष आ जाएगा। ओके, जो मिनिमम आयु है, तो ये आप ध्यान रखिएगा, 21 वर्ष से लेके चालीस, इक्कीस वर्ष से लेके 40 वर्ष तक, सैंतीस वर्ष तक ऐसे जनरल है, लेकिन ध्यान रखिएगा अगर पिछड़ा वर्ग या अगर कैटेगरी वाइज आपको छूट दिया जाएगा। चलिए अब एज से संबंधित हम लोगों ने देखा, अगर कोई डाउट है तो पूछिएगा। उसके बाद क्या है, परीक्षा का जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो कैसे होगा? तो देखिए यह परीक्षा ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड होगी, यानी कि ऑनलाइन सीवी सीबीटी मोड में होगा। ओके, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ओके, और सर निगेटिव मार्किंग होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। परीक्षा में पूछे गए वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव प्रश्न होंगे, सही उत्तर के लिए चार चार अंक और चार गलत उत्तर के लिए माइनस वन अंक होगी। ओके, तो ध्यान रखिएगा, यानी कि अगर चार गलत उत्तर करते हैं तो माइनस एक अंक आपसे काटा जाएगा। यानी कि चार क्वेश्चन अगर आप लगातार गलत करते हैं तो एक क्वेश्चन आप अगर मान लीजिए चार गलत करते हैं, एक सही करके आते हैं तो आपको जीरो अंक मिलेगा, ऐसा है। ओके, उसके बाद देखिए ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा कुल प्रश्नों की संख्या एक सौ होगी। कितना? एक सौ, एक सौ गुने यानी कि चार सौ मार्क्स का होगा, चार अंक लिखा है ना। उसके बाद ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा की अवधि दो घंटे पंद्रह मिनट की होगी। कितना? दो घंटे और पंद्रह मिनट की होगी। अब सर सिलेबस नॉर्मलाइजेशन फार्मूला के आधार पर ये नॉर्मलाइजेशन होगा, ध्यान रखिएगा, परसेंटाइज बेस पे नहीं होगा, नॉर्मलाइजेशन बेस पे होगा, तो ध्यान रखिएगा ये चीज़ आपको मतलब वहाँ पे ये सब ध्यान रख के तब तैयारी करना है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन कितना होगा, देखिए हंड्रेड क्वेश्चन। उसके बाद अलग अलग डिपार्टमेंट में जैसे देखिए जो सिविल इंजीनियरिंग बी बीटेक वालों के लिए है, उनका जो सिलेबस है सिविल इंजीनियरिंग और जनरल स्टडीज, इसका जो वीडियो स्पेशल बना देंगे जिसमें सिविल इंजीनियरिंग में क्या पूछा जाएगा, जनरल स्टडीज में क्या पूछा जाएगा, तो स्पेशल वीडियो आएगा। ओके, अगर ये वीडियो बनाएंगे तो लंबा हो जाएगा। ओके, उसके बाद देखिए विशेष सर्वेक्षण कानून को, इसमें डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग और जनरल ये डिप्लोमा वालों के लिए है, और विशेष सर्वेक्षण अमीन अमीन जो कि पोस्ट कोड आठ हज़ार प्लस पोस्ट था, तो इसके लिए सिविल इंजीनियरिंग डिप्लोमा से रिलेटेड। ओके, और जनरल स्टडी। और देखिए सबसे नीचे है जो कि बैचलर डिग्री एनी स्ट्रीम वाला है, तो इसमें आपसे जनरल नॉलेज जो कि जीएस पूछे जाएंगे पचास और मैथमेटिक्स भी पूछे जाएंगे और मेंटल एबिलिटी टेस्ट भी पचास पूछे जाएंगे। ओके, तो ध्यान रखिएगा ये आपको नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड वाले से ये पूछे जाएंगे। तो ये सब का सिलेबस अलग अलग से वीडियो आएगा, टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। बस देखिए हमारा जो study with crazy Guru team का जो मकसद है, information plus education is equal to selection, इसी बेस पे ये वर्क कर रहा है और इस इसी बेस पे आपको सिलेक्शन दिलवाएगा। ये इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम जो भी अपडेट आएगा आपको देते रहेगा। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए। प्लस एजुकेशन, एजुकेशन नहीं मिलेगा तो आप सिलेक्शन कैसे ले पाइएगा, एग्जाम नहीं ना क्वालिफाई कर पाइएगा। उसके बाद क्या है जी, ये तो सी बी टी मोड में हो गया। उसके बाद आपको देखिए रजिस्ट्रेशन करने का जो प्रोसेस है, एक फॉर्म हम आपको अप्लाई करके बताएंगे जिसमें कि स्टेप बाय स्टेप सारा मतलब कैसे अप्लाई करना है वो बताएंगे आपको, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। एग्जामिनेशन फ़ी के बारे में हम आप लोगों को बता दें कि आठ सौ रुपया इसका है, U R E W S E B C B C B C बोल ओ बी सी का मतलब, और एस सी एस टी और डी क्यू जो मेल या फीमेल हो तो उनका क्या है चार सौ रुपया है। देखिए इसमें भी आपको मेल और फीमेल होंगे तो आठ सौ ही लगेगा, ये नहीं कि फीमेल का माफ है। और एस सी एस टी या डी क्यू है तो इनका चार सौ रुपया लगेगा। अब इंपॉर्टेंट डेट सर बता दीजिए जे कब से कब तक अप्लाई होगा। देखिए तेरह चार यानी कि तेरह अप्रैल से स्टार्ट हो गया है, बारह पाँच यानी कि लास्ट बारह मई तक अप्लाई होगा, आप उससे पहले अप्लाई कर लीजिए। ओके, उसके बाद आप मान लीजिए अप्लाई कर दीजिएगा, अगर कोई त्रुटि आ गया है तो उसको सुधार करने का जो डेट है वो अठारह पाँच दो हज़ार तेईस से बीस पाँच दो हज़ार तेईस, दो दिन आपको टाइम दिया जाएगा। ओके, अभी ना ही एडमिट कार्ड का डेट आया है, ना ही एग्जाम का जो सी बी टी वन है उसका डेट आया है। उसके बाद क्या है, प्रवेश पत्र जिसको बोलते हैं। उसके बाद देखिए सूची सी बी टी वन एग्जाम दीजिएगा। उसके बाद काउंसलिंग यानी कि इंटरव्यू के लिए बेसिक इंट्रोडक्शन के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें डॉक्यूमेंट डी बी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह होगा। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सारा टाइम टू टाइम आपको अपडेट दिया जाएगा। बस आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिए और फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। पहले मैं एक फॉर्म अप्लाई करके इसी यूट्यूब चैनल पे आपको ए, अप, ए, वीडियो अपलोड करेंगे, उसके बाद वो देख के आप ए, फॉर्म अप्लाई, आपको फॉर्म अप्लाई करना है। उसके बाद देखिए सिलेबस टॉपिक वाइज सिलेबस का अलग अलग वीडियो आएगा। ये वीडियो अगर लाएंगे ना तो लंबा हो जाएगा, इसलिए क्या करते हैं टॉपिक वाइज अलग से वीडियो लाते लाएंगे। तो इसलिए ना बोलते हैं information plus education equal to selection. तो इसी पे अपना study with crazy Guru work कर रहा है। यहाँ पे क्लासेस भी लगेगी, ऐसा नहीं है जो क्लास नहीं लगेगी। ये जितने भी पोस्ट है, जिस सी बी टी जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट एग्जाम लिया जाएगा तो उ, उसमें आपका क्लास लगवाया जाएगा। हाँ, सिलेबस वाइज आपका क्लासेस आएगा, टेस्ट सीरीज भी आएगा, थ्योरी क्लास भी आएगा, ऑब्जेक्टिव क्लास जो क्वेश्चन आते हैं कैसे, ये सब क्लास यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो बस हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।